वेलकम मेरे चानेल में हम इस वीडियो में डिसकास करेंगे रेल इंजिन और फ्रेट इंजिन और इसका वागन के बारे में यह देखिए यह वाग 9 जो 9000 होर्स पार एकोवेलेंट इंजिन विद बी-सी एने एचसेम वागन ग्लोज वागन ग्लोज वागन जो बारिस में और वेदर कंडिशन में जो खराब होने हैं वो जैसे की सिमेंट फूट ग्रेंज और क्रॉप्स जो बारिस में भीगने से खराब होने के चांसिस हैं वो सब क्लोज वागन में फ्रेट किया जाता हैं और जो अगर हेवी लोड है वो डाबल इंजिन के जरूरत है और इस एमटी जैसे यह जो गूट स्टेंड है वो एमटी है जो सिंगल इंजिन और सिंगल इंजिन इंजिन सफिशन और इस मोगिंग इन वेरी हाइए स्पीड और एदिखे डॉड जी फोर जी डिजल इंजिन पेल्शन विल्या उसे एक कोलाबरेशन विट इसे अंडिया इसमेड और जो जहां इलेक्टिफाइं नहीं है जिस ट्राक में वहाँ और हाइएल्टिट्टिउड के लिए यह इंजिन यूसस किया जाता है गले जो हाई अल्टिट्फाइं नहीं है और जो जो आ सब इलेक्ट्रिफाइंग नहीं है वहाँ यह सब इंजिन को भेजा जाता है बहुत ही पारफुल इंजिन है USA and India कोलाबरेशन में बनाया गाया है यह अल्टा मोडन इंजिन है और BCNA HSM लोड दे जेखिए यह रेशन का जो चावल है गयों है और यह सब समान लोड किया हुआ इसमें और कुछ-कुछ वागन में डोर्स खराब है वहाँ नहीं वह समान नहीं है यह स्लोली एंट्रिंग इंटू दा यार्ड इसे वांडरफुल लूक BCNA HSM लोड वागन है क्लोज वागन है यह information हम share करना चाहरे है जो यह बहुत आदमी को पता नहीं है और जो weather में weather condition में कुछ-कुछ खराब होने वाला नहीं है जैसा iron और coal